आप देख रहे हैं ये अपराधी हैं, इनके ऊपर चौवालीस मामले दर्ज हैं, हत्या, अपहरण और वसूली जैसे, और ये जेल में बंद हैं तो इन्हें वीवीआईपी सुविधा मिल रही है, उसका ये फायदा उठा रहे हैं। Deoria Jail में अतीक अहमद रंगदारी वसूल रहा है। Deoria Jail में फिल्मी स्टाइल में रंगदारी वसूलते हैं। Lucknow से एक कारोबारी को अगवा करके बाकायदा Deoria Jail लाया जाता है।
वही कौड़ी हो ना मुंबई में।
Deoria Jail में बाकायदा एंट्री है, उस कारोबारी की एंट्री है, और उसी जेल में बैरक के अंदर कनपटी पर गोली लगाकर उससे चार कंपनियां अपने नाम लिखवा ली जाती है। ऐसी खबर निकलकर सामने आई है। चूंकि कृष्णानगर थाने में बाकायदा उसी कारोबारी ने, मोहित ने एफआईआर लिखवाई है।
बहुत सुवक्ता।
Deoria Jail में अतीक अहमद रंगदारी वसूल रहा है। Deoria Jail से फिल्म स्टाइल में रंगदारी वसूलता है ये। यूपी के Deoria Jail में ये आज की सबसे बड़ी खबर है। यूपी में जेल के अंदर माफिया किस तरह से काम कर रहे हैं वो भी बता देते हैं। और आपको अतीक अहमद के बारे में बता दें, 1986 से 2006 के बीच इन पर 16 बार गैंगस्टर एक्ट लग चुका है, लेकिन इसके बावजूद इन्हें जेल के भीतर वीवीआईपी सुविधाएं मिल रही हैं। और विक्रम सिंह पूर्व डीजीपी इस वक्त भारत समाचार के साथ जुड़े हैं। विक्रम जी, आपका बहुत स्वागत। बड़ी हैरान कर देने वाली खबर है, ब्रजेश सिंह की हत्या के बाद भी जेल के भीतर सब कुछ सुधरा नहीं है।
नमस्कार, धन्यवाद।
कृष्णानगर थाने में एफआईआर दर्ज हुई है कि उसको Lucknow से अगवा किया गया, जेल ले जाया गया और चार कंपनी लिखवा ली गई जेल के भीतर।
ये स्थिति अत्यंत आपत्तिजनक है और पुलिस के दिखाता है कि कोई इकबाल शेष नहीं है। ये वही अतीक अहमद है, मेरे कार्यकाल में इन्होंने और, और बाहुबली कहते हैं अगर उनकी मौत होती तो उसकी जिम्मेदारी मेरी मानी जाए।
हम्म हम्म
पुलिस का इस प्रकार का भय होना चाहिए और इस तरीके से किसी व्यापारी को अगवा करा करके अपनी पेशी कराना, दरबार चलाना और आपराधिक साम्राज्य चलाना दिखाता है कि आपके नाम के और आपका कोई दहशत पुलिस की नहीं है।
हम्म
आपने इनकी टांगे और कमर नहीं तोड़ी है कानून से। गैंगस्टर एक्ट के अंदर चल अचल संपत्ति कुर्क नहीं की, रासुका के प्रोविजन नहीं लगाए, वरना ये पानी मांग जाते।
हम्म
क्या ऐसा तो नहीं कि आपका एक मूक सहमति है इनका साम्राज्य चलवाने के लिए?
हम्म।
क्योंकि बिना आपकी मूक सहमति के इतना बड़ा कांड हो नहीं सकता है। मैं चैलेंज देता हूं।
विक्रम जी, हम एफआईआर के आधार पर बात करते हैं। जो एफआईआर कृष्णानगर में लिखी है, 10 से 12 लोग यहां से ले जा रहे हैं, जेल के अंदर भी वो 10 से 12 लोग जा रहे हैं। जेलर से बातचीत हुई, वो इस बात की पुष्टि करते हैं कि मोहित अंदर आया। ये 10 से 12 लोग एक रिवॉल्वर लेके जेल के अंदर कैसे चले जाते हैं, मेरी समझ से परे है। क्या Uttar Pradesh की जेलों में ऐसा ही हो रहा है? आप तो पूर्व डीजीपी रह चुके हैं।
तो जेलर का सस्पेंशन और जेल भेजने का, जहां पे वो जेलर हैं उसी जेल में उनको शोभा पानी चाहिए। ऐसे लचर जेल के इंतजाम में आप क्या उम्मीद करते हैं? वो तो सुविधा उपलब्ध करा रहे हैं अतीक अहमद को कि वो अपना साम्राज्य वहां से चलाएं, उनका दरबार लगवाएं, उनके आपराधिक गुंडे ले जाके अगवा करके ले जा रहे हैं और जेल के अंदर जा रहे हैं। मतलब कानून नाम की चीज अतीक के लिए नहीं है, वो हमारे आपके लिए है सिर्फ।
नहीं विक्रम जी, मैं समझ नहीं पा रहा हूं, फिर बदला क्या? प-, पहले की सरकारों की अपेक्षा अभी बदला क्या?
बदला सिर्फ ये है कि मुख्यमंत्री की शराफत का और विश्वास का नाजायज फायदा उठाया जा रहा है।
विक्रम जी, आपका जुड़े रहना बहुत जरूरी है। अ, विक्रम जी, आप हमारे साथ जुड़े रहिए, चूंकि डीके पांडे वहां के जेलर जुड़ गए हैं, उनसे बातचीत करते हैं। डीके पांडे जी, ये Deoria की जेल में क्या हो रहा है? Lucknow से अगवा कर कर जेल में लेकर गए 10-12 लोग, ये क्या हो रहा है जरा बताएंगे आप?
दस बारह लोग नहीं गए, वो मुलाकात तो उनकी मोहित जायसवाल के नियमानुसार कराई गई। दो लोग थे, मिलने गए थे, आम बंदियों की जैसे मुलाकात होती वैसे कराई गई।
हम्म,
अब उनका, उनका क्या बा-, आपस में बात है, वहाँ गए क्यों उन्होंने एफआईआर की और अपहरण किया, इसके बारे में पुलिस जांच करेगी और जांच में कारागार प्रशासन पूरा सहयोग करेगा।
हम्म, पुलिस जांच करेगी, लेकिन जेलर Deoria क्या करेंगे? उनकी मौजूदगी में वो मौजूद रहते हैं, वहां Pistol लगाई जा रही है। ये तो कृष्णानगर थाने में उन्होंने एफआईआर में लिखाया है।
अब जेलर या जेल स्टाफ के सामने उन्होंने एक बार भी नहीं बात की। Lucknow से उनका कह रहे हैं कि अपहरण हुआ है, हमको तो नहीं मालूम।
अतीक अहमद रंगदारी वसूल रहा है। हम्म, Deoria Jail,
और वहाँ जेल पुलिस थी, हम लोग जेल के स्टाफ थे, तो कभी किसी को नहीं बताया कि मेरा अपहरण किया या मेरे को जबरदस्ती ले आए।
हम्म,
जबरदस्ती कारागार में कोई कैसे जेल प्रशासन घुसा थोड़े देगा।
जेल के भीतर एक सिम भी अंदर नहीं जाती है। सारे मानक को आपने फॉलो किया? डीजीपी साहब, पूर्व डीजीपी साहब, ये फोन छोड़ के भाग गए, कट कर दिया इन्होंने। विक्रम जी चलिए, तो ये देखा आपने, ये उ-, उसी जेल के जेलर हैं जो बता नहीं पा रहे हैं और फोन कट करके ये चले गए। जेल के भीतर क्या हो रहा है इन्हें नहीं पता है। अब ये पुलिस पर ठीकरा फोड़ रहे हैं कि पुलिस जाने, पुलिस वहां एफआईआर हो गया है, लेकिन जेल के भीतर आपने किस तरह की वीवीआईपी सुविधा दे रखी है, ये बड़ी शर्मनाक बात है कि Uttar Pradesh की जेल में आज भी जैसे पहले स्थिति थी वही स्थिति आज भी है। अगर आप बाहुबली हैं, आपके खिलाफ ज्यादा मुकदमे दर्ज हैं, तो आपको वीवीआईपी सुविधाएं मिलती हैं, अलग से बैरक मिलता है, अलग से खाना मिलता है।
तो भारत समाचार के सवालों से भाग खड़े हुए हैं Deoria के जेलर। वो जवाब नहीं दे पाए, उनके पास जवाब था नहीं। Deoria Jail में बंद है माफिया अतीक अहमद, जिसके खिलाफ 44 से ज्यादा मामले दर्ज हैं। भारत समाचार के सवालों का जवाब जेलर के पास नहीं था, उन्होंने फोन कट करके भागना उचित समझा, चूंकि उनके पास जवाब तो था नहीं। भारत समाचार के सवालों से भागते नजर आए हैं Deoria के जेलर। Deoria Jail में बंद है। अब जवाब कैसे दें, चूंकि वीवीआईपी इन्होंने सुविधा दे रखी है, बैरक में अच्छा खाना मिलता है, बैरक में चाहे जो आए अतीक अहमद का नाम ले, उसकी चेकिंग वगैरह कुछ नहीं होती है।
राजधानी की कृष्णानगर पुलिस ने बड़ा ही चौंकाने वाला खुलासा किया है। कृष्णा पुलिस ने इरफान और गुलाम नाम के जिन दो शख्स को गिरफ्तार किया है, उनसे पूछताछ के बाद एक बड़ा खुलासा किया है कि सूबे की जेलों में कैसे माफियाओं का साम्राज्य चलता है। भले ही वो जेल में बंद हो, लेकिन जेल के में बंद रहने के बावजूद भी पूरे प्रदेश में उनका सिक्का चलता है। ये कृष्णानगर थाना है, आप देख सकते हैं यहाँ पे कल गुलाम और इरफान नाम के दो आरोपियों को गिरफ्तार किया गया था। बताया जा रहा है कि मोहित जायसवाल जो रियल इस्टेट कारोबारी है, उसका अपहरण करने में दोनों आरोपी जो है शामिल थे। और खुलासा ये भी हुआ है कि मोहित जायसवाल का अपहरण बाकायदा गोमती नगर के सिल्वर होटल के बाहर से किया गया और सीधे Deoria Jail ले जाया गया। Deoria Jail में बाहुबली पूर्व सांसद अतीक अहमद, जो कि माफिया भी हैं, वो और उनके बेटे और जो तमाम जो गुर्गे थे, उनके जरिए मोहित जायसवाल से मारपीट भी की गई। मैं दिखाना चाहूँगा कि मेरे सामने जो गाड़ी खड़ी है, जो आपको फार्चूनर दिखाई दे रही है, ये वही वाइट कलर की फार्चूनर है जो मोहित जायसवाल की बताई जाती है, जो कि कारोबारी है, जो पीड़ित है। इसी गाड़ी से उसका गुर्गों ने पहले अपहरण किया और सीधे यहाँ से Deoria Jail ले जाया गया। वहाँ पे अतीक अहमद और तमाम उसके जो गुर्गे थे, उन्होंने उसको मारा पीटा, धमकाया और जबरन तमाम जो फर्जी दस्तावेज थे उन पे साइन कराने का भी आरोप है। तो ये जो घटना है वो अपने आप में बताने के लिए काफ़ी है कि भले ही सरकार और हमारे जो अधिकारी हैं वो लाख दावे करें, लेकिन सूबे की जेलों में आज भी जो साम्राज्य है वो कहीं ना कहीं माफियाओं और बाहुबलियों का ही चलता है। कैमरा पर्सन जितेंद्र साथ अनूप कुमार, भारत समाचार, Lucknow.
और इस वक्त अनूप कुमार हमारे साथ लाइव जुड़ भी गए हैं। अनूप, मैं सबसे पहले यही जानना चाहूंगा कि कृष्णानगर थाने में एफआईआर में क्या-क्या लिखा है, क्या-क्या विस्तार से बताया गया है, वो जरा हमारे दर्शकों को बताइए।
देखिए, बिल्कुल राहुल, जो पीड़ित है मोहित जायसवाल, जो कि रियल एस्टेट कारोबारी है, उसने जो एफआईआर लिखाई है उसमें साफ तौर पे इसके लिए जिम्मेदार जो है अतीक अहमद को बताया है, जो कि बाहुबली पूर्व सांसद रहे हैं और इस वक्त माफिया हैं। इसके अलावा जो उनके जो तमाम जो गुर्गे हैं उनका नाम दिया गया है। उसका आरोप है कि उसको जो है पहले उसी की गाड़ी से अपहरण किया गया हथियार के बल पे, उसके बाद Deoria Jail ले जाया गया, वहाँ पे उससे जो है जबरन जो है फर्जी दस्तावेज जो तैयार किए गए थे उस पर साइन कराया गया, उसके बाद धमकी दे के उसको वहाँ पे छोड़ा गया, जिसके बाद जब पीड़ित थाने पहुंचा है तो उसने कृष्णा नगर में पुलिस अधिकारियों फरियाद लगाई है, जिसके बाद कृष्णा पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया है और दो लोगों को इसमें गिरफ्तार भी किया गया है। जो दो आरोपी गिरफ्तार किए गए हैं वो एक इरफान है, एक गुलाम है। इरफान जो है वो मोहित जायसवाल का पहले ड्राइवर रहा है और बताया जा रहा है कि पहले मोहित के लिए काम करता था, लेकिन पिछले कुछ समय से वो अतीक अहमद और उनके गुर्गों के लिए काम कर रहा है। अब ऐसे में क्या स्थिति रही, क्या सिचुएशन रही, ये तमाम जो चीज़ें हैं वो Lucknow पुलिस के जो अधिकारी हैं वो लगातार जो है जांच कर रहे हैं। उनका साफ कहना है कि मोबाइल की लोकेशन और तमाम चीज़ें जो हैं वो बारीकी से अध्ययन कर रहे हैं। उनका जल्द जो है खुलासा है करने का भी दावा है कि बहुत लोग जो है इसमें जो भी लोग शामिल हैं उनकी भी गिरफ्तारी की जाएगी।
यानी अनूप, एक मिनट,
लेकिन अपने आप में चौंकाता ये है कि आखिर कि, कैसे किस तरह से किसी व्यापारी को जो है पहले अपहरण किया जाता है, उसके बाद Deoria जेल पहुंच जाता है और वहां पे उसके साथ मारपीट की जाती है।
बिल्कुल अनूप जरा ये भी समझाइए हमारे दर्शकों को, बताइए ये जिन दो लोगों की गिरफ्तारी हुई है, क्या ये मोहित के साथ ही काम करते थे? ये दोनों कौन थे और कितने सालों से मोहित के साथ का काम कर रहे थे?
देखिए, बिल्कुल इसमें जो एक गुलाम है दूसरा इरफान है। इरफान के लिए बताया जा रहा है कि मोहित जायसवाल का ये पुराना जो है ड्राइवर रहा है और पीछे काफ़ी समय से मोहित जायसवाल के लिए ही काम कर रहा था। लेकिन बीते कुछ दिनों की अगर बात करें तो उसका जो संपर्क है वो जो अतीक के करीबी लोग हैं उनके बीच था। इसके अलावा जो इसका मुनीम है, मुनीम जो है पवन, पवन और इरफान दोनों के ऊपर आरोप है कि इन्होंने ही जो है ये साजिश रची थी कि जो मोहित जायसवाल है उसकी जो तमाम प्रॉपर्टी है, चाहे गोसाईगंज क्षेत्र में हो या राजधानी Lucknow में तमाम जगह है, उन पर कैसे जो है ये अपना अधिकार जताएं, कैसे उसको हथियाएं।
और दूसरा,
तो माना जा रहा है कि इसके पीछे कहीं ना कहीं अतीक का सहयोग लिया गया और जिसके तहत इसका जो है प्रण करने का जो आरोप लगाया है मोहित जायसवाल ने, उसके बाद जेल ले जाया गया और वहाँ पे तमाम चीज़ें सामने आई। अब ये जो घटना सामने आई वो अपने आप में ये बताने के लिए काफ़ी है कि अभी हाल ही में जिस तरह से एडीजी एडीजी जेल चंद्र प्रकाश जी ने जो है तमाम जो है अधिकारियों के साथ जो है एक बड़ी जो है समीक्षा बैठक की थी और आदेश किए थे कि Uttar Pradesh की जो सभी जेलें हैं उसमें जो सुरक्षा बाबत जो इंतजाम है वो पुख्ता होने चाहिए।
उस समीक्षा बैठक का तो कोई मतलब दिख नहीं रहा है अनूप, बहुत क्लियर है।
लेकिन उन उन उन
उस समीक्षा बैठक का कोई मतलब दिख नहीं रहा है क्योंकि जेल के भीतर आज भी उसी तरह की सारी चीजें अप्लाई हो रही हैं।
क्या नतीजा है कि आज भी सूबे की जेलों में इसी तरह माफियाओं, दबंगों, भूमाफियाओं का कब्जा चलता है। राहुल,
बिल्कुल, तो यानी उन दो लोगों, क्या अनूप एफआईआर में इस बात का भी जिक्र है कि जेल के भीतर उसको उस पर Pistol तानी गई थी?
देखिए, बिल्कुल उसने एफआईआर में बाकायदा आरोप लगाया है कि उसके साथ किस तरह से वहाँ पे घटना कारित की गई कि पहले अपहरण किया गया, उसके बाद वहाँ पे ले जाया गया और जेल में उसको धमकाया गया, मारा पीटा गया और जबरन जो है उससे साइन कराए गए तमाम दस्तावेजों पे। तो ये अपने आप में बताने के लिए काफ़ी, हालांकि पूरे मामले में जो पुलिस की टीमें हैं वो लगातार गठित कर दी गई हैं और पुलिस का दावा है कि बहुत जल्द जो इसमें जो बाकी लोग हैं उनको गिरफ्तार किया जाएगा और पूरे मामले में बारीकी से वो जांच भी कर रहे हैं कि आखिर कैसे पूरा घटना को जो है कारित किया गया है, जिसके लिए वो मोबाइल के लोकेशन देख रहे हैं। जो मोहित जायसवाल है, जो पीड़ित है, जो कारोबारी है रियल इस्टेट का, उसकी मोबाइल की जो है सीडीआर वगैरह जो है खंगाली जा रही है। इसके अलावा देखा जा रहा है जो यहाँ से लेके राजधानी से लेके जो Deoria Jail है पूरा एक एक इनपुट खंगाला जा रहा है, सीसीटीवी कैमरे जो है वो देखे जा रहे हैं, चेक किया जा रहा है कि आखिर पूरे मामले में कितनी सच्चाई है। मोहित जायसवाल का जैसा आरोप है वो, इसके अलावा जिस तरह से लगातार उसने बताया कि मेरे साथ जो घटना की गई थी, क्योंकि ये पहली बार नहीं है, उसका इससे पहले भी आरोप है कि उससे रंगदारी मांगी गई थी, उसने रंगदारी दे दी, लेकिन इस बार जब उससे मांगा गया तो उसने मना कर दिया था, जिसके बाद ये पूरी घटना जो है सामने आई है।
बिल्कुल अनूप।
राहुल,
अनूप, मैं आपसे यह भी जानना चाहूंगा कि एफआईआर में ये क्या जिक्र है कि कितने लोग यहां से उसको अगवा करके Deoria Jail ले गए?
देखिए, उसने जो एफआईआर में जिक्र किया है तकरीबन आठ से दस लोगों का जिक्र किया है कि आठ से दस लोग थे जो उसको जबरन जो है गोमती नगर यहाँ पहुंचे हैं। उसके बाद उसको गाड़ी में ही जो है अगवा किया गया है और असलहे के बल पर भी जो है Deoria Jail ले जाया गया, जहां पे उसके साथ ये पूरी घटना सामने आई। राहुल,
तो यानी आठ से दस लोग पहले मोहित का मोहित को किडनैप करते हैं, उसके बाद Deoria Jail ले जाते हैं और वहां पर Pistol तानकर चार कंपनियां अपने नाम करा लेते हैं, यही खबर है?
बिल्कुल राहुल।
और इस पर अब तक एक्शन दो लोगों को गिरफ्तार किया गया है, मोहित के एक ड्राइवर और दूसरा कौन है?
देखिए, जो मुनीम है, जो कि मोहित जायसवाल का पहले मुनीम रहा है पवन, वो और इरफान, इन दोनों की जो भूमिका सामने आ रही है कि इन्होंने ही साजिश रची थी कि कैसे जो है इसकी ज़मीनें, जो तमाम जो कारोबार है उसको कैसे अपने नाम किया जाए, जिसके तहत ये पूरी साजिश रची गई थी।
ओके,
पूरे मामले में कृष्णा नगर पुलिस ने इरफान और गुलाम दो लोगों को गिरफ्तार किया गया है, जो कि इरफान ये वही है जो पहले मोहित जायसवाल का ड्राइवर था। तो अब पूरे मामले में Lucknow पुलिस की जो टीमें हैं वो लगातार बढ़ाई गई हैं और ये।
चलिए अनूप, आप हमारे साथ बने रहिए। ठीक है अनूप, मैं आपके पास आ रहा हूं। नावेद सिद्दीकी जी हैं, samajwadi party के प्रवक्ता हैं। नावेद जी, आपका भारत समाचार में बहुत स्वागत। बड़ी हैरतअंगेज खबर है, उस पर आपसे डिस्कस करना है।
धन्यवाद भाई, शुक्रिया। जी।
Lucknow से एक कारोबारी का किडनैप होता है, वो Deoria Jail जाता है, वहां अतीक अहमद रहते हैं, उससे चार कंपनियां अपने नाम करा लेते हैं और उसके बाद वो आके कृष्णानगर थाने में एफआईआर करा रहा है कि आठ से दस लोग उसका किडनैप करते हैं, Deoria Jail लेकर जाते हैं और जेलर भी जुड़े, उन्होंने फोन काट दिया वहां के।
जी। हम्म जी।
वो एंट्री बता रहे हैं कि मोहित की एंट्री हुई है। आपका कमेंट?
देखिए, जेल जो है वो अब सेफ नहीं रह गया।
हम्म
अभी जेल में हत्या जो हुई थी थोड़े दिन पहले, अपने एक शार्प शूटर की हत्या हुई, जेल में जाकर के लोगों ने उनका कत्ल किया।
हम्म। उससे सबक नहीं लिया?
हाँ, हाँ, उससे सबक नहीं लिया क्योंकि लॉ एंड ऑर्डर जो है वो वो बिल्कुल नाम मात्र का भी नहीं रह गया है Uttar Pradesh में।
हाँ।
हालात बद से बदतर हो गए हैं और बिल्कुल जंगल राज है।
हम्म।
Uttar Pradesh में जंगल राज कायम है और इस जंगल राज को खत्म करने की बहुत जरूरत है, बहुत सख्त जरूरत है।
हम्म।
और ये बाबा जो है बिल्कुल नाकामयाब हो चुके हैं। इनको चाहिए सिर्फ अपने गोरखपुर में मठ में रहें, वो ज्यादा अच्छा है।
अगर जेल के भीतर से कोई किडनैप करा ले रहा है तो बेहतर है कि बाहर रख दीजिए।
जी नहीं, बिल्कुल। अब आप इसी से अंदाजा लगाइए कि क्या हालात हैं। जेल में भी आदमी सेफ नहीं है। जेल में अगर उसको सजा मिली है, वो जेल में है, तो जेल में जिसका जी चाहे वो जेल में जाके हत्या किए दे रहा है, जिसका जी चाहे वो किसी को पकड़ के धमकाए दे रहा है, किसी की कानून, किसी की कंपनी साइन कराए ले रहा है। तो अब ये इसको क्या कहेंगे आप? ये जेलर को जवाब देना चाहिए। और कानून मंत्री ब्रजेश पाठक से हम गुजारिश करेंगे कि ब्रजेश पाठक ने उससे सबक नहीं लिया जो जेल में हत्या हुई थी, उनको तो इस्तीफा उसी वक्त देना चाहिए था। उनके राज में ये क्या हो रहा है जेल में? ये कानून मंत्री का
नावेद सिद्दीकी जी, आपके साथ कुछ और लोग जुड़ गए हैं, पैनल बड़ा करते हैं। हमारे साथ आईपी सिंह जी जुड़े हैं जो कि भारतीय जनता पार्टी के नेता हैं। आपका भी बहुत स्वागत आईपी सिंह जी। लेकिन हो क्या रहा है, जेल के भीतर से किडनैप कर लिया, आठ दस लोग जेल के अंदर गए, Pistol तान दी।
और samajwadi party से दो दो बार सांसद रहे और ये वही अतीक अहमद है जो राजू पाल हत्याकांड का वांछित था, ये और इनके भाई, और यही कारण था कि वो सलाखों के पीछे है। लेकिन उसके बाद भी अगर जिला प्रशासन की नाक के नीचे अगर ये सब हो रहा है तो निश्चित तौर से जिला प्रशासन को इस पर सख्ती बरतनी चाहिए और जो भी दोषी हैं उनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई हो।
हम्म। सख्त कार्रवाई की बात कर रहे हैं नावेद जी, आईपी सिंह जी।
नहीं, बहुत अच्छी बात कर रहे हैं आईपी सिंह जी, एक बहुत अच्छे प्रवक्ता हैं और हमें पूरा यकीन है कि अच्छी बात कही इन्होंने कि ये सरकार और शासन को इस पे कार्रवाई करनी चाहिए और इससे सहमत हैं हम कि बहुत सही बात कही इन्होंने और शासन को कार्रवाई करनी चाहिए, ये हम भी मांग करते हैं।
हम्म। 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 तो यानी पक्ष और विपक्ष दोनों वही मांग कर रहा है, तो सेम बात हो गई।
नहीं, देखिए, अतीक अहमद का जो भी रहा हो, लेकिन अतीक अहमद इस समय किसी दल में शायद नहीं है और किसी भी कोई भी दल Uttar Pradesh का राजनीतिक दल हो, वो नहीं चाहेगा कि अतीक अतीक जैसे लोगों से उसका संबंध रहे।
आईपी सिंह जी, दल की बात नहीं हो रही है, आप तो
और अतीक अतीक अहमद को मुझको जो याद आता है कि अतीक अहमद को पूर्व मुख्यमंत्री श्री akhilesh यादव जी ने भी उन्हें धक्के देकर मंच से बाहर किया था।
नहीं। ओंकारनाथ जी भी हमारे साथ जुड़े हैं, CONGRESS के प्रवक्ता हैं। आईपी सिंह जी,
तो अपराधी अपराधी होता है, अपराधी के साथ अपराधी जैसा व्यवहार होना चाहिए।
आईपी सिंह जी, ये तो विषय ही नहीं है, ये तो विषय ही नहीं है। आईपी सिंह जी, हमारे साथ ओंकारनाथ जी भी जुड़े हैं, CONGRESS के प्रवक्ता हैं। विषय ये है कि जेल के भीतर से कोई कैसे किडनैप कर ले रहा है और उसको वीवीआईपी सुविधा कैसे मिल रही है। चौवालीस मुकदमे दर्ज हैं ओंकारनाथ जी।
देखिए, यहाँ यही स्थित है, यहाँ पर स्थित बड़ी दयनीय हो गई है, कानून का कोई प्रशासन रह ही नहीं गया है।
हाँ। हम्म।
आप देखिए, बुलंदशहर में पुलिस इंस्पेक्टर की हत्या हो जा रही है।
कल गाजीपुर में
अभी कल ही गाजीपुर में सिपाही को ईंटों से मार मार के लोगों ने मार डाला।
हम्म।
भय नाम की चीज खत्म हो गई है। इसलिए जो ये जेल में बंद लोग हैं, जानते हैं कि आ, किसी भी अपराधी से कोई बचा नहीं सकता है, तो वो डर के मारे उसका काम करते हैं। और सरकार इसलिए नहीं बोलती है कि किसी बहाने यही काम रुका है, लेकिन उसने भी अति कर दी।
देखिए, एक चीज मैं कहना चाहूंगा, मुझे मौका दीजिए।
उसने भी जब शुरू किया वहां पे।
चलिए, आप सभी प्रवक्ताओं का बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए। सभी ने अपनी राय रखी। नावेद जी आपका धन्यवाद, ओंकार जी आपका भी और आईपी सिंह जी आपका भी बहुत धन्यवाद। लेकिन अभी भी सवाल जस का तस बना है कि जेल के भीतर ये खेल कैसे खेला जा रहा है और उसमें कौन-कौन इन्वॉल्व है।
एमडीएच का धमाकेदार ऑफर।